तो आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों मेरा नाम है मोहन कुमार और आज मैं आप लोगों के लिए रिजनिंग का एक नया चैप्टर आज स्टार्ट कर रहा हूं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता देना चाहेंगे कि ये जो चैप्टर है अपने आप में बहुत बड़ा है, ठीक है। और इस चैप्टर की शुरुआत इस वीडियो से हो रही है, आज हो रहा है, इसलिए इस चैप्टर से संबंधित यदि आपको और भी वीडियो देखना है तो इस वीडियो को अच्छे से समझना पड़ेगा। जो विद्यार्थी इस वीडियो को नहीं समझ पाएगा, आगे आने वाला वीडियो उसको नहीं समझ में आएगा, ठीक है। इसलिए ये वीडियो जो है इस चैप्टर का फर्स्ट वीडियो है, इसलिए इस वीडियो को आप लोगों को अंत तक ध्यान से देखना पड़ेगा, तभी इससे संबंधित और भी वीडियो हम बनाएंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, ठीक है। और इससे जो क्वेश्चन है, रेलवे, बैंकिंग, पुलिस, या फिर आप जेएसएससी भरोगे, झारखंड पुलिस, झारखंड कक्षपाल भरोगे, या फिर कोई भी वैकेंसी भरोगे जिस पे रिजनिंग आपका एक सिलेबस है, उस पे दिशा एवं दूरी, ठीक है, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, इससे क्वेश्चन कंफर्म आता है। तो परीक्षा में क्वेश्चन किस किस प्रकार का आता है उसको हम समझाएंगे, लेकिन उससे पहले इस चैप्टर का आप लोगों को बेसिक ज्ञान जो जड़ है उसको हम आप लोगों को बता देना चाहेंगे। इसके बाद इस चैप्टर का क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, लेकिन चैप्टर का बेस को समझना सबसे जरूरी है। तो दोस्तों यहां मैंने एक फिगर ड्रॉ किया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों को हम बता देना चाहेंगे कि दिशाएं जो है वो चार तरह का दिशा होता है। पहला क्या है? नॉर्थ, इसके बाद होता है ईस्ट, इसके बाद होता है वेस्ट और इसके बाद होता है साउथ, ठीक है। नॉर्थ का मतलब होता है उत्तर, ईस्ट का मतलब होता है पूरब या पूर्व, वेस्ट का मतलब होता है पश्चिम, ठीक है, और साउथ का मतलब होता है दक्षिण। ये चार मेन दिशा होता है, ठीक है। इसको मेन डायरेक्शन यानी मेजर डायरेक्शन चार होता है, लेकिन इन चारों के अलावा चार अन्य डायरेक्शन का भी हम लोग प्रयोग करते हैं जिसको इंटरमीडिएट डायरेक्शन कहा जाता है। तो ध्यान दीजिएगा कि किसी भी मैप में, किसी भी मैप में ये पहले से परिपाटी बना हुआ है, ये कन्वेंशन पहले से बना हुआ है कि साउथ को हमेशा नीचे शो किया जाता है, नॉर्थ को हमेशा ऊपर शो किया जाता है, और ईस्ट को हमेशा दाएं शो किया जाता है, और वेस्ट को हमेशा बाएं शो किया जाता है, ठीक है। आप जैसे किसी भी, जैसे भारत का मैप देखोगे तो ऊपर जो है वो उत्तर को दर्शाता है, नीचे जो है वो दक्षिण को दर्शाता है, दाएं तरफ आपका पूरब होता है और बाएं तरफ आपका पश्चिम होता है, ठीक है। तो ये मैंने जो फिगर बनाई यहां पर, ये आपका हो गया एन, एन फॉर नॉर्थ, ये हो गया साउथ, और इसका आपका दाएं तरफ होता है ईस्ट और इधर होता है वेस्ट। यहां तक क्लियर है? तो ये चार प्रमुख दिशाएं होती है, याद रखिएगा, north, east, south and west, ठीक है। आप किधरों से पढ़ सकते हो, ये चार मुख्य डायरेक्शन होता है, चार प्रमुख दिशाएं हो गई। और इसके अलावा जो चार अन्य दिशाएं हैं दोस्तों, वो कौन कौन सा दिशा है, ध्यान दीजिएगा कि ये जो आप दिशा देख रहे हैं ये किसके किसके बीच है, नॉर्थ और ईस्ट के बीच है, ठीक है। इसलिए इस डायरेक्शन का नाम है नॉर्थ ईस्ट। ऐसा मत लिख देना कि ई एन मत लिख देना, ठीक है। ईस्ट नॉर्थ आप लिखोगे तो ये थोड़ा सा अजीब लगता है सुनने में। सही आपका क्या है? नॉर्थ ईस्ट, ये आपका मेन हो गया, ठीक है। इधर वाला हम उसी तरह लिखेंगे, एस को पहले रखेंगे तो इधर वाला दिशा क्या होगा? नॉर्थ वेस्ट। इसको हिंदी में क्या कहेंगे? इसको कहेंगे पूर्वोत्तर। पूर्व और उत्तर दोनों मिलके क्या बन गया? पूर्वोत्तर। और इसको कहेंगे पश्चिमोत्तर। पश्चिम और उत्तर मिलके क्या बन गया? पश्चिमोत्तर। इंग्लिश में हो गया नॉर्थ ईस्ट और ये हो गया नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। उसी तरह से यहां पर क्या होगा? एस डब्ल्यू, एस डब्ल्यू मतलब क्या हो गया ये? दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट। और इधर क्या हो गया आपका? एस ई, साउथ ईस्ट, ठीक है, दक्षिण पूर्व। इसको क्या कहेंगे? दक्षिण पूर्व कहेंगे। सबसे पहले इसको पढ़ेंगे, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, साउथ वेस्ट, साउथ ईस्ट। समझ में आ गया? तो यहां पर क्लियर हो गया कि चार अन्य दिशाएं कौन कौन सा है। पहला है पूर्वोत्तर, पश्चिमोत्तर, ठीक है, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व, ये चार अन्य दिशाएं हो गई। और चार मेन दिशा कौन सा है ये आप जानते हैं कि पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। यहां तक क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। किसी भी मैप में, मानचित्र में ऊपर जो दर्शाया जाता है तो समझ जाना कि उत्तर को बता रहा है, दाएं बता रहा है तो समझ जाना कि पूर्व को बता रहा है, और बाएं बता रहा है तो समझ जाना कि पश्चिम को बता रहा है, और नीचे बता रहा है तो समझ जाना कि दक्षिण को बता रहा है। यहां तक क्लियर है। जैसे कि हम भारत का मैप में पूछेंगे कोलकाता किधर है तो आप बताओगे पूरब में है, गुजरात किधर है तो पश्चिम में है, तमिलनाडु किधर है तो साउथ में है, जम्मू कश्मीर कहां है तो नॉर्थ में है, उत्तर में है। तो इस तरह से आपको याद रखना है। किसी भी मैप में, झारखंड, बिहार, हमारा देश, पूरी दुनिया, कहीं भी मैप में अप शो करेगा तो समझना नॉर्थ, राइट शो करेगा तो समझना ईस्ट, वेस्ट शो करेगा तो समझना कि बायां वाला दिखा रहा है, बायां दिखाया मतलब वेस्ट हो गया, नीचे शो करेगा तो क्या हो गया, कौन सा दिशा होगा, साउथ होगा। तो जैसे कि एग्जाम में यदि क्वेश्चन आ जाता है कि मोहन पूरब की ओर चलता है तो पूरब को ऐसे चिन्ह से शो करेंगे, ठीक है। लिखेगा कि मोहन पश्चिम की ओर चलता है तो पश्चिम को ऐसे शो किया जाता है। कहेगा कि मोहन उत्तर की ओर चलता है तो उत्तर को हम ऐसे दिखाएंगे। कहेगा कि मोहन दक्षिण की ओर चलता है तब हम दक्षिण को ऐसे सिंबल से इंडिकेट करेंगे, क्योंकि यहां मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुके हैं कि दाएं का मतलब इधर जा रहा है तो ये हो गया ईस्ट, ठीक है, बाएं का मतलब वेस्ट, ऊपर हो गया एन मतलब नॉर्थ, और ये नीचे होता है साउथ। यहां तक समझ में आ गई बात? किसी को कोई दिक्कत है तो अभी भी कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तो यहां तक समझ में आ गया आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए एक बार फिर से समझा देते हैं कि ऊपर होगा आपका उत्तर, नीचे दक्षिण, दाएं पूरब, बाएं पश्चिम, ठीक है, ये क्लियर हो गया। उत्तर को ऊपर वाला तीर से शो करते हैं, नीचे वाला तीर को साउथ बताता है, और बाएं वाला तीर आपका पश्चिम बताता है, और दाएं वाला तीर क्या बताता है, पूरा बताता है। यहां तक क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको मिटा देते हैं हम।
चलो अब क्वेश्चन देखो किस प्रकार से पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये हुआ चैप्टर का थोड़ा सा बेसिक नॉलेज, ठीक है, मतलब चैप्टर का हम लोग आधार को पकड़ लिए, दिशा और दूरी को समझ लिए, लेकिन ये चैप्टर आपका अभी बुनियाद जो है बेस अभी पूरा नहीं हुआ है। इससे संबंधित इतना से कितना क्वेश्चन बनता है ये हम आप लोगों को अभी बताएंगे और नेक्स्ट चैप्टर में बताएंगे कि कोई व्यक्ति यदि सूरज की तरफ मुंह करके खड़ा है और बाएं मुड़ जाता है तो उसकी दिशा क्या होगी, और कहेगा कि कोई व्यक्ति सूर्यास्त की ओर खड़ा है, मतलब सूरज डूब रहा है और खड़ा है और बाएं मुड़ गया, तब उसकी दिशा क्या होगी। तो उसकी दिशा को बताने के लिए कैसे हम फॉर्मूला लगाएंगे, कैसे समझेंगे कि क्या है नहीं है, तो ये सब चीज नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। लेकिन यहां तक जो हम पढ़े इससे क्वेश्चन एग्जाम में कैसे पूछा जाता है, चलिए हम आप लोगों को दिखाते हैं। वन मिनट रुक जाओ, हम क्वेश्चन लिखते हैं, तब तक इस वीडियो को हम फास्ट कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए मैंने क्वेश्चन लिख लिया है, अब हम आप लोगों को समझाते हैं। देखो क्वेश्चन में क्या कहा गया, सबसे पहले आप लोगों से हम पूछ देना चाहेंगे कि किसी भी विद्यार्थी को दाएं और बाएं में कंफ्यूजन है क्या? दायां हाथ और बायां हाथ में कंफ्यूजन है आप लोगों को? बहुत से लड़के ऐसे भी होते हैं कि दायां और बायां पहचानते ही नहीं कि कौन सा दायां है, कौन सा राइट है, कौन सा लेफ्ट है, एग्जाम में कंफ्यूज कर जाओगे। तो आपको पता होना चाहिए राइट हैंड कौन सा है और लेफ्ट हैंड कौन सा है, ठीक है, कंफर्म होना बाबू। देखो तो दाएं और बाएं का ज्ञान होना चाहिए। अब देखो क्वेश्चन क्या लिखा है, ध्यान से सुनना कि मोहन अपने घर से, मोहन अपने घर से निकलकर पूरब की ओर चलना प्रारंभ करता है। क्वेश्चन समझना कि मोहन अपने घर से निकला और पूरब की ओर चलना प्रारंभ किया। मान लेते हैं मोहन ए पॉइंट पर था, मोहन कहां था? अपना घर ए पॉइंट पर था। जब भी क्वेश्चन आएगा तो ए बी सी डी इस तरह मानते चलना, ठीक है, तब क्वेश्चन आप बना पाओगे। देखो तो मोहन अपने घर से निकलकर पूरब की ओर चलना प्रारंभ करता है। तो ये मोहन का घर है और ये यहां से निकल गया और पूरब की ओर जा रहा है, तो किधर जाएगा, ऊपर कि नीचे कि इधर कि इधर? पूरब हम बता चुके हैं ना कि पूरब हमेशा इधर ऐसे तीर दिखाएंगे, तो ये यहां से पूरब की ओर चलना प्रारंभ करता है, ऐसे दिखा दिए हम, ठीक है, प्रारंभ करता है और कुछ दूर चलने के बाद, ठीक है, बाएं मुड़ जाता है। तो कुछ दूर चलने के बाद मान लेते हैं यहां तक पहुंच गया और इस पॉइंट का नाम दे दिया हम बी। अब यहां तक आने के बाद ये बाएं मुड़ जाता है, तो जैसे कि हम जा रहे थे ऐसे ऐसे जा रहे थे, अब बाएं मुड़ना है तो ऐसे मुड़ेंगे हम, तो बाएं मुड़ने का मतलब क्या, ये इधर जाएगा, कोई दिक्कत है? बाएं दाएं समझ रहे हो ना, जैसे कि इधर जा रहे थे ऐसे चल रहे थे, हम चल रहे थे तो बाएं मुड़ना है, तो बाएं ऐसे मुड़ेंगे, तो बाएं मुड़ने का मतलब ये इधर जाएगा। तो जैसे ये मोहन है तो अपने घर से यहां गया और फिर बाएं मुड़ जाता है। देखो बाएं मुड़ गया, ठीक है। इस पॉइंट का नाम दे देते हैं हम सी। क्या लिखा है कि कुछ दूर चलने के बाद बाएं मुड़ जाता है और कुछ दूर चलने के बाद दाएं मुड़ जाता है। अब देखो, आप सोचो कि आप ऐसे ऐसे जा रहे हो, जा रहे जा रहे हो और यहां तक पहुंच गए, अब दाएं मुड़ना है, तो दाएं मुड़ना है तो किधर जाओगे, इधर कि इधर, तो दाएं इधर ना हो गया, तो कुछ दूर चलने के बाद ये दाएं मुड़ गया फिर, और फिर क्या कहता है कि दाएं मुड़ जाता है और अंत में, और अंत में दाएं मुड़कर चलना प्रारंभ करता है, और यहां से चला गया ये, ठीक है। अब क्या है, यहां से ये चला गया, अब यहां तक मान लेते हैं डी है, अब यहां से ये अंत हो गया। अब कहता है कि यहां अंत में फिर से ये दाएं मुड़ जाता है, तो ये ऐसे फिर से जा रहा था, जा रहा था, जा रहा था, अब दाएं मुड़ना है तो सीधा ऐसे मुड़ेगा, मुड़ेगा कि नहीं दाएं, तो ये ऐसे जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, तो दाएं मुड़ेगा तो फिर इधर आएगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है देखो, और अंत में दाएं मुड़कर चलना प्रारंभ करता है, तो अब वह किस दिशा में जा रहा है, तो अब बताओ मोहन किस दिशा में जा रहा है, किस दिशा में जा रहा है, नीचे जा रहा है। तो नीचे मतलब क्या होता है, नीचे मतलब होता है दक्षिण। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण, ठीक है। मोहन अब किस दिशा में जा रहा है, दक्षिण दिशा में जा रहा है। समझ में आया क्वेश्चन आप लोगों को? एक और एग्जांपल दे करके समझाना पड़ेगा मुझे, यहां तक समझ में आ गया। क्वेश्चन बहुत तरह से पूछा जाता है, एक दिन में ये चैप्टर पॉसिबल नहीं होगा, मेरे पास छोटा सा बोर्ड है इसलिए आप लोगों को ज्यादा लंबा चौड़ा हम नहीं बता पाएंगे एक दिन में। इस वीडियो को और भी कई पार्ट्स में हम लाएंगे, ठीक है। तो यहां समझ में आ गया कि मोहन अब किस दिशा में जा रहा है। तो यहां तक आप लोगों को क्लियर समझ में आ गया दोस्तों कि क्वेश्चन आप लोगों का किसी भी तरह से एग्जाम में पूछा जा सकता है। यह भी दे सकता है कि बाएं मुड़ गया, दाएं मुड़ गया, या फिर एग्जाम में क्वेश्चन देगा कि दक्षिण मुड़ गया, पश्चिम मुड़ गया, है ना, पांच किलोमीटर चला गया, दस किलोमीटर दक्षिण चला गया। इस तरह कई तरह का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। और यह भी पूछ सकता है कि जहां पहले था और जहां पहुंच गया वहां से अब कौन सा दिशा में है ना, ये सारी चीजें पूछा जा सकता है। तो और भी कई क्वेश्चन प्रकार हैं जो आपको नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे। अभी एक क्वेश्चन और बता देते हैं जो कि इसी से संबंधित है, इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन आप लोगों को हम बता देते हैं, ध्यान से सुनना। तो दोस्तों मैंने एक और क्वेश्चन लिख लिया यहां पर, देख सकते हो, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। देखो क्या लिखा है कि राकेश अपने स्थान से दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ करता है। मान लेते हैं यहां पर राकेश है, मान लेते हैं इस पॉइंट का नाम है ए। ये अपने स्थान से कहां जाता है, दक्षिण की तरफ। तो कौन सा किधर जाएगा, नीचे, ऊपर, बाएं, दाएं, किधर, दक्षिण की तरफ मतलब नीचे, ठीक है, समझ रहे हो ना। हम पहले ही बता चुके हैं कि दक्षिण को नीचे तीर से दिखाएंगे, पूरब को दाएं तीर से दिखाएंगे, पश्चिम को बाएं तीर से दिखाएंगे और उत्तर को अप अप रो से दिखाएंगे, ठीक है। तो राकेश क्या है कि राकेश अपने स्थान से दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ करता है, दक्षिण की तरफ चला गया। कुछ दूर जाने के बाद वह बाएं मुड़ जाता है। यहां पर बहुत सारा विद्यार्थी गलत कर देगा। देखो मान लेते हैं कि इधर दक्षिण की तरफ चला गया, अब इसको बाएं मुड़ना है तो इधर जाएगा कि इधर जाएगा? कितने विद्यार्थी होशियार है, थोड़ा सा दिमाग लगाना। जैसे कि मान लेते हैं आप इधर से जा रहे हो, तो अब आपको बाएं मुड़ना है तो इधर मुड़ोगे, दाएं मुड़ना है तो इधर मुड़ोगे, लेकिन यदि इधर आ रहे हो तो आपका किधर होगा, बाएं दाएं किधर होगा? हम नीचे जा रहे हैं, ठीक है, ऐसे जा रहे हैं, तो कैसे होगा आप बताओ, सोच के बताओ कि इधर सामने जा रहे हैं तो, तो सामने से तो पता चल रहा है कि इधर मेरा दाएं है, इधर मेरा बाएं है, लेकिन हम उल्टा जा रहे हैं, दक्षिण की ओर जा रहे हैं, तो इसका बाएं दाएं किधर होगा? यहां बहुत सारे विद्यार्थी गलत करेंगे, लेकिन गलत नहीं करना। देखो कुछ दूर जाने के बाद वह बाएं मुड़ जाता है, तो यहां आने के बाद उसका बाएं हो जाएगा इधर, ना कि इधर, ठीक है। उत्तर की ओर जाता तब इधर बाएं होता, ठीक है, लेकिन उल्टा दिशा में जा रहा है इसलिए इसका बाएं जो है इधर होगा। आप सोच करके देखो और कमेंट करके मुझे बताओ। तो इसका बाएं इधर हो गया। आगे क्या बोलता है कि फिर कुछ दूर चलने के बाद दाएं मुड़ जाता है। अब इधर जा रहा है, जा रहा है, अब दाएं मुड़ेगा तो ऐसे मुड़ेगा, ठीक है। तो यहां जा रहा है ये, तो अब दाएं मुड़ जाएगा कुछ दूर, इसको बी मान लेते हैं और इसको सी, यहां पहुंच गया। क्या क्या कि कुछ दूर चलने के बाद दाएं मुड़ जाता है, कुछ दूर चलने के बाद दाएं मुड़ा दिए हम, और अंत में वह दाएं मुड़कर चलना प्रारंभ करता है। अब फिर से चला गया इधर, अब फिर से इसको दाएं मुड़ना है, किधर मुड़ना है, दाएं मुड़ना है, तो दाएं अब इसका किधर होगा, इधर हो जाएगा, इधर बाएं हो जाएगा। ऊपर जाता तब इधर बाएं होता, ठीक है। अब नीचे जा रहा है, दक्षिण की ओर जा रहा है, तो इसका दाएं किधर हो गया, इधर दाएं हो गया। तो क्या लिखा है कि अंत में वह दाएं मुड़कर चलना प्रारंभ करता है, तो अंत में दाएं मुड़कर चलना प्रारंभ किया, ये अब नहीं रुक रहा है, ये चलते जा रहा है, चलते जा रहा है। तो अब वह किस दिशा में जा रहा है बताओ, अब वह किस दिशा में जा रहा है, ये कौन सा दिशा है, इधर, ऐसे कौन सा दिशा हो गया ये, ये मुझे कमेंट करके बताओ। यदि आप लोग समझ चुके हो तो कमेंट करके बताओ, और और भी एग्जांपल और और भी कई तरह का क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को बताएंगे कि 5 किलोमीटर पूरब चला, 10 किलोमीटर मोड़ गया, फिर 15 किलोमीटर ऐसे चल गया। ये सारे क्वेश्चन हम आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। क्वेश्चन का भंडार लेकर के आएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व कराएंगे, पुराना क्वेश्चन जो एग्जाम में आ चुका वो सब सॉल्व कराएंगे, ठीक है। तो ये इसका आंसर क्या होगा, ये कौन दिशा में जा रहा है, कॉमेंट करके बताओ जल्दी से। जितने भी विद्यार्थी कॉमेंट करेंगे सबको मैं रिप्लाई दूंगा, ठीक है, लेकिन सही आंसर कमेंट करना। तो यदि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को शेयर जरूर करना, ठीक है, शेयर करना सबसे जरूरी है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।